तो दोस्तों जैसे मैंने आज सुबह सुबह अपना WhatsApp को प्ले स्टोर में जाके अपडेट किया हूँ तो मेरे को एक नया इंटरफेस यहां पर सो हो चुका है आप देख सकते हैं आप लोग के सामने जिसका ने में Have an Android Tablet यहां पूछ रहे तो आप अगर इसका बार में डिटेल्स में पता करने चाहते हैं तो Learn Mode में क्लिक किजिए अगर आपको नहीं चाहिए तो Cross में क्लिक कर सकता है तो मैं Learn Mode में क्लिक कर दूँगा देने को दूस्तों मेरा समने यह वाला फीचर निकल का आ जाता है जहां पर उपर में WhatsApp नीचे WhatsApp LLC आ जाता है यहां पर देखें नीचे आपको लिखा है WhatsApp on Android Tablet उसका नीचे बोल रहा है Search for WhatsApp in the Google Play Store on your tablet Install or Update the latest version इसका मतलब है आप अपनी टेबलेट में जाके Play Store में जाके WhatsApp को सार्ज कर लिजिए अगर आपके पास पहले से है तो अपडेट कीजिए ने तो इंस्ट्ल कीजिए और देन उहां पर QR code आए जाएगा Start the app the following instruction to this link आपकोन पर तो उहां पर QR code आए जाएगा उसको scan करना पड़ेगा उहां पर कुछ instruction दिया जाएगा उसको follow करके आप अपनी WhatsApp को आपनी टेबलेट में चला सकते हो दोस्तो इसका यह जो option है आप दूसरा जगा से भी निकाल सकते हो देखिए यहां पर ऊपर में त्री डॉर में जाएए यहां पर link devices में जाएए यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा तो इहां पर जैसे क्लिक करेंगे इहां पर आ जाएगा linked devices बीटा बोलके तो इहां पर क्लिक करने से ओई option आपको घूम के आपके सामने आता है तो इसका पर पहले मैंने एक वीडियो बना के राखा था पट यह जो आपडेट है जो फॉन्ट पेज में आ रहा है आप सबको अपडेट करना लेटेस्ट बीटा वर्शन में देन चेक कीजिए और कॉमेंट करके बोली यह आपको मिला है या नहीं मिला है आज का वीडियो आज का इंफ्रोशन दोस्तों यहां पर क्लोज करते हूँ अगर आपको आच्छा लागे तो लाइक शेर सब्सक्रि मिला दोस्तों नेक्ट वीडियो पर जावर्शन अपडेट के साथ तब तक की लिए वाबाए